एक बार की बात है, किसी गाँव के मंदिर में देव शर्मा नाम का एक प्रतिष्ठित साधु रहता था। गाँव में सभी उसका सम्मान करते थे। उसे अपने भक्तों से दान में तरह तरह के वस्त्र, उपहार, खाद्य सामग्री और पैसे मिलते थे। उन वस्त्रों को बेचकर साधु ने काफी धन जमा कर लिया था। साधु कभी किसी पर विश्वास नहीं करता था और हमेशा अपने धन की सुरक्षा के लिए चिंतित रहता था। वह अपने धन को एक पोटली में रखता था और उसे हमेशा अपने साथ लेकर ही चलता था। उसी गाँव में एक ठग रहता था। बहुत दिनों से उसकी निगाह साधु के धन पर थी। ठग हमेशा साधु का पीछा किया करता था, लेकिन साधु उस पोटली को कभी अपने से अलग नहीं करता था। आखिरकार उस ठग ने एक छात्र का वेश धारण किया और साधु के पास गया। उसने साधु से मिन्नत की कि वह उसे अपना शिष्य बना ले, क्योंकि वह ज्ञान प्राप्त करना चाहता था। साधु तैयार हो गया और इस तरह वह ठग साधु के साथ ही मंदिर में रहने लगा। ठग मंदिर की सफाई से लेकर अन्य सारे काम करता था और उसने साधु की भी खूब सेवा की। जल्दी ही वह साधु का विश्वास पात्र बन गया। एक दिन साधु को पास के गाँव में एक अनुष्ठान के लिए आमंत्रित किया गया। साधु ने वह आमंत्रण स्वीकार किया और निश्चित दिन पर साधु अपने शिष्य के साथ अनुष्ठान में भाग लेने के लिए निकल पड़ा। रास्ते में एक नदी पड़ी और साधु ने स्नान करने की इच्छा व्यक्त की। उसने पैसों की पोटली को एक कंबल के भीतर रखा और उसे नदी के किनारे रख दिया। उसने ठग से सामान की देखभाल करने को कहा और खुद नहाने चला गया। ठग तो कब से इसी पल का इंतजार कर रहा था। जैसे ही साधु नदी में डुबकी लगाने गया, वह पैसों की पोटली लेकर चंपत हो गया। शिक्षा, सिर्फ किसी अजनबी की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर उस पर विश्वास नहीं कर लेना चाहिए। मुँह में राम, बगल में छुरी रखने वाले लोगों की इस दुनिया में कोई कमी नहीं है।